नमस्कार दोस्तों, ये वीडियो स्पेसिफिकली आप में से उन कैंडिडेट्स के लिए जो एग्जाम में english हर बार वो वीक रहती है, एग्जाम में स्कोर आता ही नहीं है english, english में। तो दोस्तों आज मैं आपको एक तरीका बताऊंगा, आप बताना उसमें से कौन सा हिस्सा आपका वीक है और वो ऐसे आप खुद से पहचान पाओगे और उस वीक हिस्से को पहचानने के बाद उसका सोल्यूशन क्या है, कैसे उसको इंप्रूव किया जाए। ठीक है, मैं आपको बताता हूं दोस्तों। आप जानते हैं english को तीन हिस्सों में बांटा जाता है। अब आप देखना, अगर जब जब ये मैंने टॉपिक लिखे हैं जो प्री एग्जाम में आते हैं, अगर आपका प्री में ही स्कोर नहीं आता है तभी तो आपका वीक है, हर बार रह जाते होंगे। प्री के टॉपिक्स में स्कोर आने लग जाएगा तो मेंस में भी आने लग जाएगा, क्योंकि ऐसा कुछ खास अंतर आता नहीं है टॉपिक में, सिर्फ लेवल बढ़ जाता है। ठीक है, तो मुझे बताओ, जब आप कॉम्प्रिहेंशन कर रहे होते हो, खुद से सोचना, क्या कॉम्प्रिहेंशन में ये तीन हिस्से, reading comprehension, parajumble, cloze test, क्या इसमें स्कोर हमेशा कम आता है? आप सोचो, देखो कि अच्छा जब मैं रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन करता हूं तो उसके सवाल नहीं कर पाता हूं, या कर तो पाता हूं, मेरे का टाइम वहां ज्यादा लगता है। इसका मतलब अगर ऐसा है टाइम ज्यादा लगता है तो मेरा ये वीक सेक्शन है। टाइम कैसे मेजर करेंगे? रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन जिसमें छह से सात क्वेश्चन है वो आपका हो जाना चाहिए तीन से चार मिनट में। अगर ये तीन से चार मिनट में नहीं हो रहा है बाबू, इसका मतलब ये कि ये आपका वीक हो रहा है। अब आपको खुद सोचना है, तीन से चार मिनट में नहीं हो पा रहा है, तीन से चार मिनट में वो छह से सात क्वेश्चन हो जाने चाहिए और सही होने चाहिए, है ना, और नहीं है इसका मतलब वीक है। दूसरा जो पैराजंबल, पैराजंबल क्वेश्चन जिसमें छह या पांच स्टेटमेंट दिए होंगे, उसमें से फिर आपको उनको रीअरेंज करके बताना है, पहला दूसरा तीसरा कौन सा है। इसको आप कर लें दो मिनट में, और अगर ये दो मिनट में नहीं हो पा रहा है दोस्तों, इसका मतलब आपकी ये भी सेक्शन वीक है, ये आपको समझना है। क्लोज टेस्ट पे आते हैं। क्लोज टेस्ट जिसमें आपके पांच क्वेश्चन होते हैं, क्लोज टेस्ट वाले पांच ही आते हैं यूजुअली, पांच छह हो जाएंगे ज्यादा से ज्यादा। ये पांच से छह जब आप क्लोज टेस्ट कर रहे हो, सिर्फ ये कॉम्प्रिहेंशन नहीं, हालांकि वोकैबुलरी का भी रोल होता है, लेकिन पहले समझ रहे हैं क्या ये वीक है। तो इसको करने के लिए आप पांच से छह क्वेश्चन कर रहे हैं, तीन मिनट में आपका हो जाए, ये विद इन थ्री मिनट, तीन मिनट में हम मान के चलते हैं क्लोज टेस्ट आपका हो जाए। अगर इतने से ज्यादा समय लग रहा है या एक बार में सही नहीं होता, तीन मिनट तो कर ले लेकिन सही नहीं हो रहा, इसका मतलब वीक है। अब आप खुद से पहचानना है ये वीक है, इसका मतलब आपको समझ में आएगा आपका कॉम्प्रिहेंशन ही वीक है। तो अभी मैं बाद में सोल्यूशन दूंगा कॉम्प्रिहेंशन को कैसे आप स्ट्रॉन्ग करोगे। दूसरे में आ जाओ वोकैबुलरी में। अब ये एंटोनम सिनोनम का हिस्सा, चाहे एंटोनम सिनोनम रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन के अंदर पूछे जाएं, चाहे एंटोनम सिनोनम के अलग से पेयर बनाकर पूछे जाएं, कैसे भी आपको एंटोनम सिनोनम कहीं पूछे जा रहे हैं, अगर वो आपसे नहीं हो पा रहे, इसका मतलब आपको वोकैबुलरी वर्ड्स में दिक्कत है। दूसरा, वर्ड फिलर्स करते हैं तो वर्ड फिलर्स में वोकैबुलरी की जरूरत है, वो वर्ड फिलर्स नहीं हो जाते। वर्ड फिलर के लिए मैं अब टाइम नहीं बता रहा हूं, इसमें टाइम का क्या सीन है, आता है तो हो जाएगा, नहीं आता है तो नहीं होगा। अब इसमें ऐसा तो है नहीं कि समझने में टाइम ज्यादा जा रहा है, नहीं ज्यादा जा रहा, आता है तो हो जाएगा, नहीं आता तो नहीं हो जाएगा। तो आप नोटिस करना कि जब जब आप ये क्वेश्चन करते हो, चाहे मॉक पेपर में करते हो, चाहे कहीं भी आप क्वेश्चन प्रैक्टिस लगाते हो, तो क्या ये वाले क्वेश्चन ज्यादातर ठीक होते हैं या गलत हो जाते हैं?
वर्ड यूजेज भी इसी में आ गया, वर्ड स्वैप थोड़ा आसान हो जाता है, मुझे, मुझे लगता है कर लेते होंगे, बट हम इन तीनों को मान के चलते हैं। आपको देखना, अगर ये आपको लगता है वीक है, यानी कि इसका मतलब वो क्या आपका सेक्शन वीक है, आपको खुद बताना। थोड़ा एक बार मुझे आज कमेंट करके भी बता देना, तो मैं इसके लिए और भी वीडियो बना दूंगा जो आपको जरूरत होगी। तीसरे पे आ जाओ, एरर डिटेक्शन सेंटेंस इंप्रूवमेंट, दो ही हिस्सा बनता है दोस्तों प्रीलिम्स में ग्रामर का। अब ये बताओ, ग्रामर के पांच क्वेश्चन आते हैं, फॉर एग्जांपल एरर डिटेक्शन, पांच में से हर बार कितने ठीक हो जाते हैं? अगर पांच में से चार ठीक हो जाते हैं, इसका मतलब ये इंप्रूवमेंट, इसमें इंप्रूवमेंट की जरूरत है, बट ये वीक नहीं है। इंप्रूवमेंट की जरूरत है बट ये वीक नहीं है। लेकिन हर बार ऐसा हो जाता है दो तीन दो तीन ही ठीक होते हैं, पांच होते ही नहीं है, इसका मतलब वीक है। दो तीन दो तीन का मतलब है वीक ही है। ये मत सोचना कि नहीं पांच में से तीन तो हो गए सर, अरे नहीं, पांच में से हर बार तीन चार तीन चार ठीक हो रहे हो तो आप समझ रहे हो कि बस और इंप्रूव करना, इतना वीक नहीं। लेकिन दो ही तीन है, कई बार दो ही सही है, कई बार तीन, तो दो ही सही का मतलब मालूम है दो सही गए बाकी के तीन गलत गए। तीन गलत होने का मतलब पॉइंट सेवन फाइव चला गया आपका सीधा, पॉइंट फाइव से सेवन फाइव वहां चला गया और दो ही आपके ठीक हुए, दो में भी पॉइंट सेवन फाइव घट गया, तो बचा क्या आपके साथ में? कुछ नहीं। तो इसका मतलब भी वीक है। ये आप खुद से पहचानना कि वीक है या स्ट्रांग है। Now let's come to the solution. बहुत ध्यान से सुनना, सोल्यूशन के लिए सिर्फ एक ही चीज है, कॉम्प्रीहेंशन तभी इंप्रूव होगा जब आप बहुत ज्यादा रीडिंग करेंगे। आप रीडिंग करके उसकी अंडरस्टैंडिंग बना रहे हैं, आपने रीडिंग करी, रीड किया, पढ़ा, समझा और उसकी दोस्तों अंडरस्टैंडिंग बनाएंगे। रीडिंग करेंगे और अंडरस्टैंडिंग बनाएंगे। Reading, understanding, reading, understanding, reading, understanding, reading करी, अंडरस्टैंडिंग करी, रीडिंग करी, अंडरस्टैंडिंग करी। तो रीडिंग और अंडरस्टैंडिंग जितनी ज्यादा होगी उतना अच्छा रहेगा। अभी रीडिंग अंडरस्टैंडिंग सिर्फ वही हो which is only exam oriented, तब तो ठीक है, बट एग्जाम ओरिएंटेड नहीं है, कोई भी किताब उठा के कुछ भी पढ़ रहे हैं और उसको हम रीडिंग कह रहे हैं, ऑब्वियसली खराब है, बिल्कुल बेकार है, कोई लेना देना नहीं है उसका, है ना। अब सुनो मेरी बात, इसको करने के लिए सिर्फ एक ही चीज है, वो है दोस्तों न्यूज़पेपर। क्या है वो दोस्तों? न्यूज़पेपर। न्यूज़पेपर का द हिंदू न्यूज़पेपर जो मैं पढ़ाता हूं आपको, क्योंकि मैं साथ के साथ जब पढ़ा रहा हूं ना तब तो इंप्रूव होगा। मैं दोस्तों डेली कराता हूं सुबह सात बजे, सेवन ए एम लाइव कराता हूं। मैं आप सबसे कहूंगा लाइव नहीं देख सकते तो इसे रिकॉर्डेड देखो, बट इस सेशन को आप बिल्कुल भी मत छोड़ो। दो चीजें इंप्रूव होती है सीधे तौर पर, पहला है रीडिंग एबिलिटी, यानी कि यहां से कॉम्प्रिहेंशन बना, और दूसरा है दोस्तों वोकैबुलरी। डेली मैं यहां पर वोकैबुलरी देता हूं, वोकैबुलरी में वर्ड बताता हूं, वर्ड का मतलब बताता हूं english में, हिंदी में, वर्ड के दो एंटोनम्स बताता हूं, वर्ड के दो सिनोनिम्स बताता हूं, वर्ड का यूज सेंटेंस में कैसे करेंगे मैं ये बताता हूं। तो इसका मतलब अगर आप ये कर लोगे, वोकैबुलरी का पूरा हिस्सा कवर हो जाएगा, कॉम्प्रिहेंशन का पूरा हिस्सा कवर हो जाएगा सिर्फ न्यूज़पेपर के एडिटोरियल रीडिंग से। तो ये एडिटोरियल रीडिंग आप दुनिया में कुछ भी कर रहे हो, सुबह से शाम तक कुछ भी पढ़ रहे हो, but one session which can not be escape, वो है दोस्तों सेवन ए एम का द हिंदू एडिटोरियल सेशन।
Bankers way YouTube channel, इसी पर ही दोस्तों पढ़ाता हूं मैं, डेली पढ़ाता हूं। आप आइए, देखिए, पढ़िए और अपने आप को दीजिए एक हफ्ते का समय दो और एक उस एक हफ्ते के समय में देखो, पढ़ो और ये चेक करो क्या आप इंप्रूव कर पा रहे हो। बस एक हफ्ते पढ़कर जो आप पेपर लगा रहे थे, जो आप क्वेश्चन कर रहे थे, आप उनको चेक करो, क्या आपकी अंडरस्टैंडिंग पावर बढ़ गई, क्या आपकी वोकैबुलरी अंडरस्टैंडिंग पावर वो बढ़ गई। और बढ़ गई ना, गारंटी देता हूं आपके अंदर जो सेंस ऑफ कॉन्फिडेंस आएगा ना, वो कोई भी वीडियो नहीं दे सकती वो, क्योंकि आपका रियल कॉन्फिडेंस होगा, रियल कंटेंट बेस्ड कॉन्फिडेंस है। आपका स्कोर इंप्रूव हो रहा है वो उस पर बेस्ड है, वो जरूर करना। स्टूडेंट्स की प्रॉब्लम ये होती है, they start reading newspaper but दो दिन चार दिन पांच दिन पढ़ा एंड then they skip, चार दिन पांच दिन के बाद फिर पढ़ा फिर स्किप, फिर पढ़ा फिर स्किप। एक बहुत अच्छा सा एग्जाम्पल आपको बताता हूं दोस्तों। लेट सपोज मान के चलो ये आपके सामने सीढ़ी है, ठीक है। अब इस सीढ़ी में आपके सामने ऐसे करके ये अलग-अलग दोस्तों सीढ़ी में ये लगे हुए, देखो one two three four five six. For example ये छह दिन पढ़ने के बाद ही आपको सिलेक्शन में पहुंचोगे। होता क्या है कि आपने एक दिन पढ़ा, दूसरे दिन नहीं पढ़ा, स्किप कर दिया। अगर आप स्किप नहीं करोगे तो देखो यहां से यहां तक चलना आसान है, यहां से यहां तक चलना आसान है। डेली ये है कंसिस्टेंसी, ये है कंसिस्टेंसी। डेली पढ़ते जाओगे पढ़ते जाओगे पढ़ते जाओगे, लेकिन कंसिस्टेंसी नहीं हुई। ये वाले को एक बार स्किप करके देखो, आपने इसको स्किप कर दिया, देखना आपने स्किप कर दिया, एक दिन पढ़ा यहां स्किप कर दिया, इसको आपने चलो तो भी कवर कर लिया, लेकिन आपने क्या नहीं, एक काम करते हैं, इसको कवर कर लिया, पढ़ा, दूसरे दिन पढ़ा, आपने क्या कर दिया, यहां फिर स्किप कर दिया, आपने यहां फिर स्किप कर दिया। पहुंच के देखो जरा एक बार कितना मुश्किल होगा कवर करना। फिर आप पढ़ रहे होंगे यहां से, लेकिन पीछे का तो छूट गया ना, कैसे कैसे काम चलेगा। आपने लो इसको भी स्किप कर दिया, पहुंच के देखो कितनी ताकत लगेगी। बहुत जरूरी होता है कंसिस्टेंसी, इसीलिए एडिटोरियल रीडिंग आपको पता है करनी है, बट मोर इंपॉर्टेंट कंसिस्टेंट होना है। कोई बात नहीं अगर अभी तक आप कंसिस्टेंट नहीं हो पाए थे, बस आज ये वीडियो देख रहे हो, वीडियो देखने के बाद मन के अंदर एक अपने से वादा करना है कि कुछ भी हो जाए डेली रीडिंग करनी है, तब तक रीडिंग करनी है जब तक कि मेरा सिलेक्शन नहीं हो जाएगा। रेगुलर रीडिंग करनी है, स्कोर इंप्रूव करते जाना, जब तक सिलेक्शन नहीं होगा तब तक करनी है, और सिलेक्शन होता है। हाँ, इस बार IBPS PO mains के बच्चों का मैंने जब इंटरव्यू लिया, वो बच्चे कितने क्रीम बच्चे थे, कितनी मेहनत कर, उनकी शक्ल पे दिखती है मेहनत, कि लगातार पढ़ाई करते थे, कंसिस्टेंट तरीके से पढ़ाई करते थे, फोकस होकर पढ़ाई करते थे, इतना अच्छे से पढ़ाई करते थे। And this is this should be done by every aspirant, हर एक एस्पिरेंट के द्वारा करना चाहिए। यहां से आप दोस्तों इंप्रूव करोगे तो ये करो ना इंप्रूव। ये मैंने आपको सोल्यूशन दिया, इसका फ्री ऑफ कॉस्ट सोल्यूशन है, फ्री में पढ़ो। अच्छा, बात रही ग्रामर की, how to improve grammar. Grammar में क्यों परेशान होते हो? आपको मालूम है ग्रामर के लिए मैं क्या कर रहा हूं, ये देखो ग्रामर के लिए देखो दोस्तों, ये रहा ग्रामर के लिए, बहुत ध्यान से देखो, आप लोगों को ग्रामर इंप्रूव करनी है, ये किताब डाउनलोड कर लो, ये आपकी बेसिक ग्रामर को इंप्रूव कर देगी। फ्री में है, ई बुक है, मेरी है, फ्री की चीज की वैल्यू नहीं करता आदमी, लेकिन एक बार करो तो, एक बार इसे डाउनलोड करो, पढ़ के देखो इसे, समझ में आपका स्कोर इंप्रूव हो बताना। अब प्रैक्टिस करनी है, प्रैक्टिस के लिए दो सेशन कराता हूं, करो। ये Unacademy पर पढ़ाता हूं, अगर क्लास में पढ़ना है इसमें से पढ़ो, ये पढ़ाता हूं इसमें से पढ़ो, ये यूट्यूब पर पढ़ाता हूं 500 की सीरीज, ये भी फ्री है, वो Unacademy में पढ़ाता हूं, ये भी फ्री है। अगर देखा जाए we have the content, we have all the content, the need is हमें पहचानना कि गड़बड़ कहां है, हमें पहचानना है हम वीक कहां हैं। अब आप देखो दोस्तों, अब मैं तो नहीं कह रहा हूं सब पढ़ो, सब गड़बड़ है तो सब पढ़ो। आपको पहले एनालाइज करना है कि आप पीछे कहां हो। आप अगर पीछे हो बाबू, इसमें आपने देखा पीछे हो दोस्तों, आपने कॉम्प्रिहेंशन में वो क्या आप में तो एडिटोरियल रीडिंग करो बस, और कुछ नहीं करना। ग्रामर में हो तो उसको करो, कर लो बस। ये है दोस्तों, कोई प्रॉब्लम हो, कोई समस्या हो मुझे बताओ, मैं आपकी हेल्प करूंगा, आपको हेल्प मिलेगी, ठीक है। इसे करो, पीछे मत रहना, ये मैंने आपके लिए बात बता दी, ठीक है। अच्छा, अब भी, भी आपको लगे कि सर कोई चीज रह गई, मेरे को बताओ, मैं आपकी हेल्प करूंगा, मेरे को बताओ, मैं आपकी हमेशा हेल्प करूंगा, हमेशा। ये सुबह सुबह पढ़ाता हूं, आज का सेशन हो गया दोस्तों, आप जाकर इसे जरूर पढ़ना। अच्छा, अब इसके अलावा देखो, आपको एक इंपॉर्टेंट चीज बता दे रहा हूं, अगर आप पढ़ रहे हो ना मुझसे, Unacademy पर एक ऑफर है जो कि Unacademy प्लस के स्टूडेंट्स के लिए, अगर Unacademy प्लस सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हो तो 20% आपके लिए ऑफ चल रहा है, इस कोड को लगाना avp, तो आपको दोस्तों ये ऑफ मिल जाएगा। इसका बेनिफिट आप सब लोग दोस्तों उठा लेना, ठीक है। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आपके लिए क्लासेस है, क्लासेस देखने के लिए सारी की सारी क्लासेस आपको लिए मिल जाती हैं। कोई प्रॉब्लम समस्या है मुझे बताना। ये पेड क्लासेस, अगर पेड से पढ़ना चाहते हो तो, और पेड पे नहीं आना चाहते हो तो पहले लाइव आओ, लाइव सीखो, और वो तो जरूर करो। जो बच्चे पेड क्लास में पढ़ते हैं, जो बच्चे यूट्यूब पर पढ़ते हैं, कहीं भी पढ़ते हो, one session which is mandatory, that is the Hindu editorial daily at 7 AM in the morning. Live पढ़ाता हूं 7 बजे, लाइव जुड़ो आप उससे जितना हो सकता है, क्योंकि आप जो कनेक्शन बनेगा ना लाइव में वो कहीं नहीं बन सकता। स्टिल आप लाइव नहीं जुड़ सकते, इट्स ओके, कोई बात नहीं, जब आपके पास समय होगा तब आप जुड़ेंगे, बट आपका शेड्यूल होना चाहिए, मेरे को दोपहर को इतने बजे देखना, शाम को इतने बजे देखना, रात को इतने बजे देखना, दिन में इतने बजे देखना। Whenever you have time, fix your time and start watching it. जरूरी नहीं है वन एक्स पे देखो, if you want to watch it at one point five x देखो, एट टू एक्स देखो ना उस पर, at your ease, at your comfortable zone आप उसमें देखो। बट एक ही मोटिव होना चाहिए, it should be very very consistent, और कंसिस्टेंट होगा, यकीन मानिए आपका सिलेक्शन होगा, यकीन मानिए आपका English इंप्रूव होगा ही होगा। कैसे नहीं इंप्रूव होगा, बिल्कुल इंप्रूव होगा। तो कोई बच्चा परेशान नहीं होना, और जिसको दिक्कत आती हो कमेंट करके मुझे जरूर बताना, सर मुझे इस सेक्शन में दिक्कत आती है, I will make video for you, do not worry, बिल्कुल परेशान मत होना, ठीक है, बिल्कुल भी परेशान किसी को नहीं होना है, ठीक है। बाकी आज का वीडियो अच्छा लगा है, दिमाग में लगाओ, दिल में लगाओ कि हाँ यार अंदर से आज मेरे को खुद से कमिटमेंट करना है, तो कमिटमेंट करो और पढ़ना शुरू कर दो। ऑल द बेस्ट दोस्तों, बाय बाय।